जय श्री राम ट्रेडर भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको Liquidity Trading Strategy के बारे में बताने वाला हूं। ये जो है प्राइस एक्शन का एडवांस वर्जन है। आप इसको जितना अधिक प्रैक्टिस करेंगे, इसको सीखेंगे, समझेंगे तो आपके लिए उतना ही अधिक बेहतर रहेगा। देखिए, मार्केट कहीं जा नहीं रहा है, मार्केट कल भी वहीं पर था और आज भी वहीं पर था। बस आपको ज़रूरी है कि आप अपने अंदर स्किल को डेवलप करें। हो सकता है कि आपको स्किल को डेवलप करने में एक साल, दो साल, पाँच साल या फिर इससे भी कई अधिक टाइम आपको लग जाए, लेकिन जब आप स्किल डेवलप कर लेंगे तो इससे पहले आप जो भी लॉस किए हैं उसे आप एक दिन के भीतर या फिर एक महीने के अंदर ही रिकवर कर सकते हैं। ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आप इसको सीखेंगे। तो चलिए वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं। तो सबसे पहले लिक्विडिटी को समझ लेते हैं कि लिक्विडिटी का मतलब होता क्या है। तो लिक्विडिटी का मतलब होता है तरल, जो, जो कि आसानी से बह, बहाव, बहाव आप समझ सकते हैं। लेकिन मार्केट में लिक्विडिटी के जगह पर दूसरा जो नाम यूज होता है वह नाम यूज होता है स्टॉप लॉस, एसएल। आप स्टॉप लॉस प्लेस करते हैं, आपको पता होगा। तो लिक्विडिटी का ही दूसरा नाम जो है स्टॉप लॉस है। तो स्टॉप लॉस के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको समझने में काफ़ी आसानी हो। तो देखिए, स्टॉप लॉस जो है क्यों लगाया जाता है, आप भी जानते हैं कि स्टॉप लॉस जो है आपका लॉस जो है उसको कम करने के लिए लगाया जाता है। तो आप कभी ये ध्यान दिए हैं या फिर सोचे हैं कि जब भी आप स्टॉप लॉस लगाते हैं तो मार्केट क्या करता है, पहले आपका स्टॉप लॉस हंट करता है, उसके बाद से मार्केट आप ही के डायरेक्शन में जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता इसलिए है क्योंकि ऑप्शन ट्रेडिंग जो है वह जीरो सम बिजनेस है, यानी कि एक के जेब से पैसे जाएंगे तो दूसरे के जेब में पैसे आएंगे। तो जहां पर आप स्टॉप लॉस लगाते हैं तो कहीं पर कोई तो है ऐसा व्यक्ति जो आपसे एक्स्ट्रा दिमाग लगाता है, यानी उसके पास नॉलेज है, स्किल है, तो आपके जेब से पैसे ले लेता है। तो उसी को हम लोग सीखने वाले हैं, Liquidity Trading Strategy. लिक्विडिटी का मतलब तो आप समझ गए कि स्टॉप लॉस होता है। तो अब आप यह भी याद रखिए कि स्टॉप लॉस चार्ट पर जिस साइड में रहेगा मार्केट उसी डायरेक्शन में मूव करेगा। उस डायरेक्शन में मूव करने की संभावना जो है काफ़ी अधिक है। हमेशा जो है आपको प्रॉफिट नहीं होगा, आपको लॉस भी होगा। तो इसको आप कंट्रोल कर पाएंगे, आपका प्रॉफिट और लॉस जो है आप तभी अच्छे से इसको मैनेज कर पाएंगे जब आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो काफ़ी बेहतर होगा। तो लिक्विडिटी को तो समझ लेते हैं, वह काफ़ी आगे की बात है। तो लिक्विडिटी आप समझ लिए कि स्टॉप लॉस होता है। मार्केट में जिस साइड में स्टॉप लॉस होगा मार्केट उसी डायरेक्शन में जाएगा। इसे चार्ट पर भी हम आइए मैं आपको समझा देता हूँ। तो सिंपल से यदि आप जो है लिक्विडिटी को सीखना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, मुझसे जो है पर्सनली आप सीखना चाहते हैं तो धन में आपका डीमेट अकाउंट होना चाहिए। अगर नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से डीमेट अकाउंट ओपन कर ले। उसके बाद से मैं आपको पर्सनली जो है सिखाऊंगा। कैसे सिखाऊंगा वे मैं बाद में आपको यूट्यूब के माध्यम से ही अप, अपडेट दे दूंगा। तो चलिए पहले इसको समझते हैं। तो यहाँ पे ये चार्ट आपको कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर लेआउट है तो सिंपल है, एक पे मैं शिफ्ट कर देता हूँ। उसके बाद से आज ही के दिन का मार्केट को हम समझ लेते हैं। तो पहले जो है इसको क्लियर कर लेते हैं, यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद से मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपल सा सिंपल सा देखेंगे, जो Liquidity Trading Strategy है वह प्रीवियस डे के चार्ट पर वर्क करता है। प्रीवियस डे के एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन। तो 14 मार्च के चार्ट को यदि आप ध्यान से देखेंगे तो मॉर्निंग टाइम में हुआ क्या है, मॉर्निंग टाइम में एक डाउनफॉल छोटा सा है, उसके बाद से काफ़ी लंबा जो है अप साइड का मोमेंटम मिला है। अप साइड का मोमेंटम कितना मिला है आइए मैं कैलकुलेट करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मार्केट जो है इस लेवल पे बढ़ना चालू किया है और लमसम में यहाँ पे लमसम में 600 प्लस पॉइंट मार्केट मॉर्निंग में अप साइड का मोमेंटम दिया है। तो ये सभी हुआ है लिक्विडिटी की वजह से। अब देखिए यहाँ पर साइकोलॉजी को भी आप समझ लीजिए, लिक्विडिटी प्लस साइकोलॉजी, तब आपको बेनिफिट होगा। केवल लिक्विडिटी बेस पे आप ट्रेडिंग करेंगे तो आपको बेनिफिट नहीं होगा, आपको साइकोलॉजी को भी समझना होगा, सेंटीमेंट को भी समझना होगा और न्यूज़ तो कभी काल आते हैं उसको भी आप देख सकते हैं। तो यह प्रीवियस डे के चार्ट पर कुछ इस दिन इस तरह से हुआ था। तो आज के दिन भी देखिए क्या हुआ। प्रीवियस डे पे जो ट्रेडिंग नहीं कर पाए होंगे, जो जनरल रिटेलर होते हैं, जो जनरल माइंडसेट से सोचते हैं, वे ही मार्केट में सिर्फ लॉस करते हैं, वे ही अधिक लॉस करते हैं। जो जिनके पास स्किल है और मार्केट में उनके पास एक्सपीरियंस है वो अभी लॉस करते हैं, लेकिन वे मार्केट में काफ़ी कम लॉस करते हैं। वे अपना रिस्क रिवार्ड के अनुसार से चलते हैं, उनको भी पता है कि मार्केट में लॉस होगा। अब ऐसा नहीं है जो जनरल रिटेलर होते हैं वे फोमो में आकर ट्रेडिंग कर लेते हैं। अगर लगातार जो है उनको पाँच दिन प्रॉफिट हो जाता है, अगर अगले दिन उनको लॉस होगा तो वे ये एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि आज उनको लॉस होगा। वे समझते हैं कि मैं सब कुछ सीख लिया हूँ, मुझे लॉस हो ही नहीं सकता। तो इसीलिए जनरल रिटेलर का ही सबसे अधिक लॉस होता है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, अगर आप लर्निंग करेंगे तो आपको लॉस कम होगा, लॉस होगा, लॉस कम होगा। तो चलिए समझते हैं यहाँ पर। तो सिंपल सा आप देखेंगे यहाँ पर आज के दिन मार्केट जो है गैप डाउन ओपनिंग दिया है। ओपन होते ही मार्केट जो है कंटिन्यू ग्रीन कैंडल बनाते हुए अप साइड का मोमेंटम किया है।
तो पिछले दिन जो कॉल में एंट्री नहीं बना पाए हैं वह रिटेलर आज बनाएंगे। तो देखिए, यदि आप भी आज ट्रेडिंग किए होंगे तो अगर आप यहाँ पर कॉल साइड में एंट्री बनाए होंगे तो आप स्टॉप लॉस कहाँ पे रखे होंगे? ये जो फर्स्ट कैंडल है इसका लो पे आप लो पे या फिर इसके लो के नीचे जो है आप अपना स्टॉप लॉस प्लेस किए होंगे। अगर इस कैंडल में किसी को एंट्री नहीं मिला होगा तो इस कैंडल में एंट्री लिया होगा, कोई इस कैंडल में एंट्री लिया होगा। तो आप समझिए लिक्विडिटी मार्केट में स्टॉप लॉस कहाँ क्रिएट हो रहा है, नीचे में क्रिएट हो रहा है। तो मार्केट जो है ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, सिंपल सा बात है। तो यहाँ पर प्रीवियस डे के चार्ट पर क्लोजिंग प्राइस है, तो क्लोजिंग प्राइस को भी समझना होगा, तो ये बाद में मैं आपको समझाऊंगा, पहले इसी को समझ लीजिए। तो मार्केट जो है ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि मार्केट में ऊपर स्टॉप लॉस नहीं है। तो यहाँ पर देखिए रेड कैंडल जो बनता है आप इसी में एंट्री ले सकते हैं। तो यहाँ पर एंट्री इस वाले पॉइंट पे एंट्री नहीं बन रहा है क्योंकि क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस देखिए, इसको भी चलिए मैं समझा ही देता हूँ इसी वीडियो में। तो क्लोजिंग प्राइस जो होता है प्रीवियस डे का, अगर ऑफ साइड में हो तो ये रेजिस्टेंस की तरह वर्क करता है, ये सभी लोग जानते हैं, आप भी हो सकता है कि जानते होंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आएगा तो आप क्या कीजिएगा, पुट लीजिएगा। तो यहाँ पर जब आप पुट ले लीजिएगा और मार्केट में स्टॉप लॉस नीचे ही है, मार्केट को नीचे ही जाना है, तो आप भी प्रॉफिट बना पाइएगा। तो जो बड़े प्लेयर होते हैं, जो एक्सपीरियंस लिए हैं, तो वह भी सेम उन्हीं के डायरेक्शन में आप काम कर रहे हैं। तो ऐसा सभी लोग जब सोचेंगे तो प्रॉफिट जो है किसी को नहीं होगा, मार्केट किसी को प्रॉफिट नहीं देना चाहता है। तो मार्केट क्या करेगा, सबसे पहले जो है यहाँ पर ये जो क्लोजिंग प्राइस है इसका ब्रेकआउट करेगा। इसका क्या करेगा, ब्रेकआउट करेगा। ब्रेकआउट करेगा तो आपको लगेगा कि रेजिस्ट-, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हो चुका है। अब आप कॉल में एंट्री बनाएंगे और आप अपना एसएल जो है डाउन साइड में रखेंगे, नीचे में रखेंगे। तो इस तरह का सिनेरियो बनता है। लेकिन आज के दिन के चार्ट में देखेंगे तो यहाँ पर इसका ब्रेकआउट हुआ ही नहीं है, डायरेक्ट जो है यहाँ पे इसके नीचे से ही मार्केट फॉल करने लगा है। तो ये देखिए, आप जो एक्सपीरियंस वाले हैं उनको कैसे पता चल गया कि यहीं से उनको एंट्री बनाना है। तो सिंपल सा देखिए, यहाँ से 50% लिया गया है, यहाँ से प्राइस देखिए, प्राइस यहाँ से क्लोजिंग प्राइस जो है लमसम में 75 पॉइंट है, 75 पॉइंट है, इसका 50% यानी कि 35 पॉइंट पर यहाँ पे रेड कैंडल बनता है, तो एंट्री बना लेना है। हुआ भी ऐसा ही है, 35 पॉइंट पर एंट्री यहाँ पे बना लिए हैं। अगर मार्केट जो है इस लेवल का ब्रेकआउट देता तो यहाँ पे उनका रिस्क रिवार्ड जो है, स्टॉप लॉस जिन्हें कहते हैं, वे मेंटेन करके काम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए शानदार मूव मिला है, इन सब का एसएल डाउन साइड में है। तो सिंपल से आपको यहाँ पर एंट्री बना लेना है शॉर्ट पोजीशन, ये जो रेड कैंडल है इसके क्लोजिंग होने के बाद से, या फिर डायरेक्ट भी आप बना सकते हैं। उसके बाद से अब आपको यहाँ पर ये जो क्लोज, ये फर्स्ट कैंडल का जो लो है आपको यहाँ तक टारगेट रखना ही रखना है, क्योंकि मार्केट में ये जो है यहाँ से जो बाई किए हैं अपना स्टॉप लॉस जो है यहाँ पे देखिए रिटेलर को ये आदत होता है, उनको मार्केट प्रॉफिट देता है लेकिन वे प्रॉफिट को बुक नहीं करते हैं, उनको बड़ा प्रॉफिट चाहिए, तो बड़ा प्रॉफिट मिलेगा नहीं, बड़ा लॉस ले लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये इसी तरह से काम यहाँ पर हुआ है, ये मॉर्निंग में है। तो मैं ऐसे ही ट्रेड करता हूँ, मैं लिक्विडिटी हंट ही करता हूँ। दूसरे लोग कहाँ पर स्टॉप लॉस लगाते हैं मैं उन्हीं का स्टॉप लॉस फाइंड आउट करता हूँ और उन्हें हंट करके अपना प्रॉफिट बनाता हूँ। ये सिंपल सा है, ये जो काम है बिग प्लेयर का होता है, तो आप भी ऐसे बना सकते हैं, बस आपको सीखना होगा, सिंपल सा है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब।